नमस्कार, जोहार। aurbhihairahayein के नए कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चंदा कुमारी। हम अपने इस कार्यक्रम के ज़रिए आपको career के बारे में career के बारे में बहुत सारे गाइडेंस देने का काम करते हैं। हर सप्ताह हम एक विषय को चुनते हैं, उसमें आप किस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं, क्या-क्या उस किस किस फील्ड में आप career बना सकते हैं, उसके बारे में जानकारी देते हैं। हम अपने इस कार्यक्रम में हर सप्ताह अपने स्टूडियो में उस विषय के एक्सपर्ट को बुलाते हैं और उनके ज़रिए आपको जानकारी देने का काम करते हैं ताकि आपको सही और सटीक जानकारी मिल सके। अपने आज की इस कड़ी में हम बात करने वाले हैं एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में और उसके बारे में जानकारी देने के लिए आज के इस आज के इस कार्यक्रम में हमारे स्टूडियो में आए हैं डॉक्टर राहुल कुमार सिंह, जो कि डॉक्टर श्यामा प्रसाद यूनिवर्सिटी के मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। सर, सबसे पहले तो हम चाहेंगे कि आप हमें बताएं कि एंटरप्रेन्योरशिप क्या होता है, वो उसकी क्या मीनिंग होती है, उसमें किस चीज़ की पढ़ाई की जाती है?
हाँ, सबसे पहले दूरदर्शन और आपका धन्यवाद कि आपने इस टॉपिक को उठाया है।
जी।
एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में अगर बात करें तो एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब है designing, launching and running a business.
hmm.
मतलब आप एक बिजनेस को डिज़ाइन करते हैं, उसको लॉन्च करते हैं और उसको चलाते हैं, ठीक है।
जी। जी।
और ये बिज़नेस अपने आप में एक नए तरीके का बिजनेस होना चाहिए, मतलब जो हमारा ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस चल रहा है वो चीज़ें ना हो, अपने आप में कुछ नया हो, ठीक है, इनोवेटिव इसमें कुछ होना चाहिए।
जी। जी। हम्म। अ, जो एंटरप्रेन्योरशिप होता है, इसकी पढ़ाई जो है कब से शुरू होती है? मतलब किस क्लास से हमें पता चलने लगता है कि हाँ, एक एंटरप्रेन्योरशिप नाम की एक सब्जेक्ट भी एग्जिस्ट करती है?
देखिए, अभी क्या है, अभी पिछले कुछ दिनों से स्कूल में जैसे आप इंटरमीडिएट लेवल पे भी as a elective paper entrepreneurship पढ़ाया जा रहा है।
हम्म। जी।
नहीं तो आपको जनरली जो बच्चे इंटर पास करके आते हैं, जनरली वो कॉमर्स के क्षेत्र में आएंगे या फिर मैनेजमेंट के क्षेत्र में आते हैं, मतलब बीबीए वगैरह करते हैं, तो उसमें उनको एज ए इलेक्टिव पेपर के रूप में दिया जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
और ऐसे और भी ऑर्गेनाइजेशंस है जहाँ पे अब मैनेजमेंट कोर्सेज में बीबीए या एमबीए में एज ए स्पेशलाइजेशन पेपर या स्पेशलाइजेशन के रूप में भी एंटरप्रेन्योरशिप को पढ़ाया जाता है।
जी। अ, सर, जैसे आपने बताया कि क्लास 11-12 में ये एज एन ऑप्शनल रहता है, तो एज एन ऑप्शनल रहता है तो बहुत बच्चे को पता होगा, बहुत बच्चे को नहीं पता होगा इस बारे में, एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में। तो जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ के बाद अगर मतलब इस फील्ड में आगे पढ़ना चाहते हैं, उन्हें आगे एक मतलब एंटरप्रेन्योरशिप के एज अ सब्जेक्ट लेके पढ़ना है, तो उन्हें किस कोर्स में ग्रेजुएशन करना चाहिए, क्या उनके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा कि उस किस फील्ड में जाए तो वो एंटरप्रेन्योरशिप वो बहुत अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं?
देखिए, एंटरप्रेन्योरशिप बेसिकली एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का एक फॉर्मेट है, तो इसके लिए जो सबसे अच्छा कोर्सेज होगा वो आपका मैनेजमेंट के कोर्सेज हो सकते हैं, बीबीए वगैरह के कोर्सेज हो सकते हैं।
जी। हम्म। जी।
साथ में मैं ये भी बोलना चाहूँगा कि कोई भी डिग्री आपको एड ऑन प्रोवाइड करती है, ऐसी कोई भी डिग्री नहीं है अकेले जो आपको एक बेहतर एंटरप्रेन्योरशिप बना सके।
हम्म। हम्म। जी। जी।
लेकिन हाँ, एक सपोर्टिव हैंड्स के रूप में ज़रूर आपको मदद करता है और इसमें मैनेजमेंट कोर्सेज जितने भी हैं वो ज़्यादा कारगर है as compare to other courses.
जी। जी। अ, सर यहाँ पे मैं ये भी जानना चाहूँगी कि क्लास 12th के बाद जब हम कॉलेजेस हमें सेलेक्ट करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और जैसे कि एक एंटरप्रेन्योरशिप एक काफ़ी ज़्यादा मतलब एक ऐसा कोर्स है जिस पे हमारा पूरा फ्यूचर निर्धारित होता है। तो कौन से ऐसे कॉलेजेस स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी बेहतर होंगे जो कि उन्हें एक अच्छा एंटरप्रेन्योर बनाने में हेल्प कर सकते हैं? ऐसे कौन से कॉलेजेस हैं? अगर बात करें हमारे झारखंड की, इंडिया की या फिर अगर इंटरनेशनल लेवल पे भी बात करें तो ऐसे कौन से कॉलेजेस हैं जो कि एक अच्छी गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं एंटरप्रेन्योरशिप के फील्ड में?
जैसा कि मैंने पहले बताया है कि एंटरप्रेन्योरशिप एक नया विषय है, मतलब एज एजुकेशन फील्ड में ये नया विषय है।
जी। हुँ।
तो इसमें झारखंड में अगर बात की जाए तो कुछ गिने चुने कॉलेजेस हैं जो इसकी पढ़ाई करवाते हैं। जैसे हम अगर बात करें एक्सल डाई की या एक्स I S S की बात करें या हमारे आई I am जो है वो इनमें कुछ स्पेशलाइज्ड डिप्लोमा वगैरह कोर्सेज करवाता है या डिग्री कोर्सेज करवाता है।
हुँ। जी। जी।
जनरली डिप्लोमा और पास कोर्स सर्टिफिकेट कोर्स ही करवाता है।
जी।
बाकी कुछ ऐसे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जिन्होंने अभी स्टार्ट किया है।
हुँ। जी।
तो झारखंड में अभी कुछ गिने चुने कॉलेजेस ही है, लेकिन हाँ अभी बाकी जितने भी मैनेजमेंट कोर्सेज है, क्योंकि हमारा अब जो नया एजुकेशन पॉलिसी आया हुआ है इसके हिसाब से बहुत सारे कॉलेजेस ने अपने सिलेबस को रिफ्रेम्ड किया है और मोस्टली आने वाले कुछ सालों में, एक दो सालों में हम देखेंगे कि तकरीबन सारे कॉलेजेस में इसकी पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी।
हुँ। हुँ।
एट बीबीए लेवल पे तो बिल्कुल बीबीए और एमबीए लेवल पे स्टार्ट हो जाएगी।
जी। अ, सर जैसा कि अभी जो हमारा ग्रेजुएशन का जो ईयर्स है वो बढ़ा के अभी 4 साल कर दिया गया है।
बिल्कुल।
तो ये काफ़ी ज़्यादा एक ब अ, बहुत ही बड़ा पीरियड है जिसमें कि बच्चे को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और जब हम एक एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं तो इसमें हमें काफ़ी ज़्यादा मतलब हमें ऐसे स्किल्स डेवलप करने पड़ते हैं जिससे कि हम काफ़ी इफ़ेक्टिवली अपने फ़ील्ड को हैंडल कर सकें। तो ऐसे क्या डिप्लोमा कोर्सेज़ बच्चों को करने चाहिए जिनसे कि उनका जो अ, जिस फ़ील्ड में वो जाना चाहते हैं उसमें वो काफ़ी ज़्यादा अपना बेस्ट दे सके? क्योंकि 4 इयर्स का ग्रेजुएशन है तो उसमें वो पूरी तरीके से सिर्फ पढ़ने के साथ अगर कुछ प्रैक्टिकल करेंगे तो उन्हें ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो ऐसे क्या कोर्सेज़ आप सजेस्ट करेंगे बच्चों को?
देखिए ये जो चार साल का है ये कंपलसरी नहीं है, पहले ही हम लोग क्लियर कर दें।
हुँ।
अभी भी आपको है एक साल का जो कोर्सेज है आपका सर्टिफिकेट कोर्स है, दो साल का डिप्लोमा कोर्स है, तीन साल की डिग्री है, चार साल में आपको स्पेशलाइज्ड डिग्री मिलेगी या ऑनर्स बात करें।
जी। हुँ।
और अगर बात करते हैं एंटरप्रेन्योरशिप की तो ये अपने आप में स्पेशलाइज्ड है, इसमें आपको प्रैक्टिकल नॉलेजेस चाहिए।
जी। हुँ।
तो आपका जो चौथा ईयर होगा वो आपके लिए काफ़ी क्रूशियल होगा, जिसमें आप रिसर्च भी कीजिएगा, आपका इंटर्नशिप वगैरह रहेगा।
हुँ। हुँ। जी।
तो अब चौथे साल में आपको एंटरप्रेन्योरशिप अगर आप कर रहे हैं तो आप, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप चार साल के ऐसे कॉलेज को सजेस्ट करें जहां पे आपका एज स्पेशलाइजेशन एंटरप्रेन्योरशिप को पढ़ाया जाता हो और इसमें आपको प्रैक्टिकल स्किल्स बहुत काम आएंगे। सिर्फ थ्योरेटिकल स्किल्स से हम एक बेहतर एंटरप्रेन्योर नहीं बन सकते हैं।
जी, बिल्कुल।
यह ज़रूरी होगी, जैसे कि हम बात करें झारखंड जैसे जगहों पे तो हमारा जो इंटर्नशिप होता है बेसिकली जो मैनेजमेंट फील्ड में बहुत ज़्यादा होता है इंटर्नशिप होता है, या बाकी सब में तब तो कंपलसरी कर दिया कि सबको इंटर्नशिप करना है।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो इस पर आपको होगा कि बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस को छोड़ के जो स्टार्टअप्स कंपनीज चल रही है उसमें जाके बच्चे हमारे इंटर्नशिप को करें ताकि प्रैक्टिकली वो इस चीज़ों को समझ पाए, उनमें वेरियस स्किल्स डेवलप्ड होंगे और बेहतर कर पाएंगे फ्यूचर में अपने आप।
जी। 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 हुँ। जी। आफ्टर ग्रेजुएशन बहुत बच्चे होते हैं जो कि पढ़ाई नहीं करना चाहते और अपने आप को सेट करना चाहते हैं, अपना career का डेवलपमेंट करना चाहते हैं। तो जब हम एंटरप्रेन्योरशिप की पढ़ाई कर रहे हैं तो उनके पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं? सबसे पहला तो हमारा जो है वो एक entrepreneur बन सकता है, तो हम चाहेंगे आप इस बारे में बताएं कि वो एक सक्सेसफुल entrepreneur कैसे बन सकते हैं।
देखिए, सक्सेसफुल entrepreneur बनने के लिए कुछ स्किल्स आपको चाहिए जो जनरली सभी में होते हैं, कुछ में थोड़े कम होते हैं।
जी। हम्म।
जब आप आप कोई स्पेशलाइज्ड कोर्स कीजिएगा रिलेटेड टू entrepreneurship तो ये स्किल्स डेवलप होंगे।
हम्म। जी।
तो entrepreneurship में मैंने आपको पहले बताया है कि कुछ नया करना, तो जो भी इसमें स्टूडेंट्स होंगे मतलब उन, उनके अंदर ये काबिलियत होनी चाहिए कि वो वेल अवेयर्ड रहे, कुछ भी नए अपॉर्चुनिटीज़ को वो सबसे पहले देख पाए, समझ पाए, उसको इवेल्युएट कर पाए।
हम्म। हम्म। जी। जी।
तो आपके पास एक ऐसा नज़रिया होना चाहिए कि कोई भी अपॉर्चुनिटीज़ आप जो मार्केट में दिख रही है वो बाकियों से पहले आप देख पाए और उसको इवेल्युएट कर पाए कि उसमें आप मार्केट में उसमें as economic point of view से आप क्या कर सकते हैं।
जी। जी।
दूसरा, आपके पास एक बिजनेस प्लान डेवलप करने की क्षमता होनी चाहिए।
हम्म।
ठीक है, आप अपॉर्चुनिटीज़ तो आप देख ले रहे हैं, आपको ये अब आपकी जिम्मेवारी होगी कि एज एन entrepreneur आप एक बेहतर बिजनेस प्लान डेवलप कर सके, सिर्फ डेवलप ही ना कर सके, उसको प्रॉपरली लॉन्च कर सके।
जी।
लॉन्चिंग के लिए ज़रूरी हो कि आपको प्रॉपर रिसोर्स असेसमेंट करना होगा कि आप जो चीज़ें करना चाह रहे हैं उसमें किस टाइप की टेक्नोलॉजी चाहिए, किस टाइप का मैन पावर चाहिए, कितने टाइप का फंड्स चाहिए और इनके वेरियस सोर्सेज क्या होंगे, टाइम पे उनको प्रोक्योर करना होगा।
जी, बिल्कुल। जी। हम्म।
ठीक है, तो उसके लिए आपको प्रॉपर मैनेजरियल स्किल्स और entrepreneurship स्किल्स चाहिए होगी।
जी।
इसके बाद आपके अंदर जो फोर्थ पॉइंट होंगे वो होंगे मैनेजमेंट। आपके पास जितने ये वेरियस रिसोर्सेज होंगे उनको प्रॉपर मैनेज करना जरूरी होगा, क्योंकि जब आप एक entrepreneur बनते हैं तो you are solely responsible for your business, है ना।
जी। जी। जी, बिल्कुल।
आप खुद चीज़ों को स्टार्ट कर रहे हैं और ये आपका खुद का है, तो जो भी बेहतरी करनी है वो आपको करनी होगी, कोई और करने नहीं आएगा।
जी। हम्म।
तो आप सोलली रिस्पॉन्सिबल होंगे, आप उसका प्रॉपर मैनेजमेंट करते होंगे। बाकी आगे फ्यूचर में हो सकता है और मोस्टली ये क्योंकि आप कुछ नया कर रहे हैं तो रिस्क फैक्टर इसमें बहुत ज़्यादा होगा, तो आपके पास ये क्षमता होनी चाहिए कि जो भी रिस्क होंगे या अनसर्टेनिटी होगी आप उसको पॉजिटिव रूप में फेस कीजिएगा और कैसे भी डिफिकल्ट सिचुएशन हो आप उससे ओवरकम हो सके।
जी। हम्म। जी।
तो ये सारी क्षमताएं स्टूडेंट्स में होगी या डेवलप करनी होगी।
जी, बिल्कुल। जी। अ, जैसे कि एक तो हमारे पास entrepreneur बनने का ऑप्शंस है ही, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो आगे चल के वो आगे तो मतलब पढ़ लेते हैं, entrepreneurship की पढ़ाई कर लेते हैं, बट इन फ्यूचर कुछ ऐसे कंडीशन आ जाते हैं कि वो खुद का सेटअप नहीं कर पाते, उनके पास कुछ भी ऐसे सिचुएशंस डेवलप हो जाते हैं। तो उन बच्चों के पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो एक entrepreneur नहीं बन पाए किसी भी वजह से, तो वो किस फील्ड में जा सकते हैं और वहाँ वो मतलब जो उन्होंने जो पढ़ाई कर रखी है उसका यूटिलाइज करके वो किस तरीके से एक्सेल कर सकते हैं?
मैंने पहले ही बताया था कि एंटरप्रेन्योरशिप का मेन उद्देश्य ये है कि आप अपनी क्षमताओं को समझें, उसका इस्तेमाल करें, प्रेरणा ले और अपने ऊपर अपने ऊपर निर्भर हो, ठीक है, अपनी ज़रूरतों को या अपने समाज की ज़रूरतों को खुद से पूरा कर सके।
हम्म। जी। जी। हम्म।
आ, तो इसके लिए सबसे तो बेटर है कि आप खुद का बिजनेस स्टार्ट करें।
जी।
लेकिन अगर मान के चलिए कुछ ऐसा अनसर्टिनिटी है कि आप खुद के लिए कुछ बेहतर नहीं कर पा रहे हैं या खुद का बिजनेस सेटअप स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो जो एग्जिस्टिंग मार्केट प्लेयर्स है उनके लिए भी आप ये काम कर सकते हैं।
जी। जी। हम्म।
कुछ भी नया प्रोजेक्ट वगैरह आप डेवलप कर सकते हैं, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दिख रही है तो उनके लिए आप डेवलप कीजिएगा, जिसका फ़ायदा आपके ऑर्गेनाइजेशन को होगा। और अगर बात करें कि बाकी सारे जो स्टूडेंट्स होंगे जो बाकी सारे कोर्सेज करके आ रहे हैं, पास कोर्स करके आ रहे हैं या इवन मैनेजमेंट के कोर्स भी करके आ रहे हैं, उनसे आपकी क्षमताएं ज़्यादा होंगी क्योंकि आपको उसके लिए ट्रेंड किया गया है।
जी। हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म। जी, बिल्कुल। तो वो एक काफ़ी अच्छे तरीके से वो एक वहाँ किसी कंपनी में बहुत अच्छा रिस्क एनालिस्ट या फिर प्रो-, प्रोजेक्ट मैनेजर बन सकते हैं एज़ कंपेयर टू वो डिफरेंट जो बच्चे कर, करके आ रहे हैं उनके कंपैरिजन में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अगर आपने प्रॉपर इसका कोर्स किया है तो आप रिस्क असेसमेंट कर सकते हैं, रिटर्न असेसमेंट कर सकते हैं, आपके पास लीडरशिप स्किल्स होंगी, आपके पास डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटीज़ होंगी और यही सब चीज़ चाहिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में लीड करने के लिए और सक्सेसफुल बनाने के लिए।
जी। हम्म। जी।
सही समय पे सही डिसीजन ले पाइएगा, उसको इम्प्लीमेंट कर पाइएगा, उसको कंट्रोल कर पाइएगा, तो आप डिज़ायर रिजल्ट तक ज़रूर पहुँचिएगा।
जी। हम्म। जी।
तो आपके ऑर्गेनाइजेशन को इससे फ़ायदा होगा और मोर ओवर आपको अपने कैरियर पर्सनल ग्रोथ में भी इसका फ़ायदा मिलेगा।
जी, यानी कि अगर बच्चे ने खुद का अगर सेटअप नहीं कर पाया तो उनको बिल्कुल निराश होने की ज़रूरत नहीं है, वो दूसरे बिजनेस में भी बहुत अच्छा दे के और ग्रो कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
अ, सर बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो ग्रेजुएशन करने के बाद भी आगे पढ़ाई करना चाहते हैं, तो जो ग्रेजुएशन जो उन्होंने कर रखा है तो उनके बाद आफ्टर ग्रेजुएशन उन्हें किस कोर्स में जाना चाहिए, क्या करना चाहिए उन्हें?
हम्म। अगर एंटरप्रेन्योरशिप फील्ड में जाना है तो सबसे जो अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है वो मैनेजमेंट कोर्सेस होंगे।
हम्म। हम्म। जी।
और मैनेजमेंट में भी ट्रेडिशनल जो स्पेशलाइजेशन चल रहा है मार्केटिंग, एचआर, फाइनेंस, उसको छोड़ के एंटरप्रेन्योरशिप के अगर बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है जो प्योरली एंटरप्रेन्योरशिप का जो स्पेशलाइजेशन पढ़ा रहे हैं, तो उनको एमबीए इन एंटरप्रेन्योरशिप करना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी। जी। सर जैसा कि एमबीए काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली कोर्स होता है, बहुत बच्चे होंगे जो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, बट स्टिल वो चाहते हैं कि वो अपने आप को डेवलप कर सके, तो उनके पास क्या कुछ ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो कि अगर वो एमबीए नहीं कर पा रहे हैं तो वो क्या कर सकते हैं, वो क्या कोर्सेज पढ़ाई कर सकते हैं?
देखिए, अभी आ, बात की जाए तो ड्यूरिंग लॉकडाउन जो रहा, इस समय ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस थे, मतलब government and non government organisations, बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस थे और बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स के एसोसिएशंस थे जिन्होंने बहुत सारे फ्री ऑफ कॉस्ट एंटरप्रेन्योरशिप्स के कोर्सेज डिज़ाइन किए, जो बेसिकली दो मंथ, तीन मंथ या छः मंथ का है, सर्टिफिकेट कोर्स है और फ्री ऑफ कॉस्ट है।
हम्म। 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 जी।
इसमें मोस्टली आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कोई चार्जेस नहीं लगेंगे।
जी।
तो अगर स्टूडेंट्स चाहते हैं और कि पढ़ाई रोकने के बाद भी मतलब अगर नहीं पढ़ पा रहे हैं या अपने जॉब को कंटिन्यू करके ऐसा कुछ करे, तो एक तो उनके पास ये ऑप्शन है कि वो फ्री ऑफ कॉस्ट इन सारे कोर्सेज को कर सकते हैं और एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स को डेवलप कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म। जी।
इसके अलावा जो लोग जॉब कर रहे हैं और जॉब के कारण आगे नहीं पढ़ पा रहे हैं तो उसके लिए भी रहता है एग्जीक्यूटिव एमबीए वगैरह रहते हैं।
हम्म।
या फिर अगर बात की जाए बहुत सारे कॉलेजेस से हमारे झारखंड में बात की जाए तो आईआईएम जो है या आपका एक्सआईएसएस है, वो क्या करता है ऑनलाइन कोर्सेज भी प्रोवाइड करवाता है, एट रिजनेबल कॉस्ट करवाता है, तो वो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और कोई रुकावट नहीं आएगी।
हम्म। जी। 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 अ, सर जैसे कि बहुत बच्चे ऐसे होते हैं, जैसा कि ये हम जानते हैं कि जो एक एंटरप्रेन्योर होता है वो एक टोटली मतलब वो उसका खुद का बिजनेस होता है, जिसमें कि हमें जो डिग्री से बहुत ज़्यादा हमें पर्सनल स्किल्स की ज़रूरत होती है। तो बहुत ऐसे बच्चे होते हैं जो मतलब आगे की पढ़ाई अफोर्ड नहीं कर पाते, तो वो क्लास टेंथ के बाद ही चाहते हैं कि वो कुछ ऐसा स्किल्स डेवलप कर सके जिनका वो यूटिलाइज करके अपना खुद का स्टार्टअप कर सके। तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्लास टेंथ के बाद क्या कुछ ऐसे ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो बच्चे नहीं पढ़ पा रहे, बहुत वीकर सेक्शन से है, वो आगे नहीं पढ़ाई कर पा रहे, तो उनके पास भी कुछ ऐसे ऑप्शंस अवेलेबल है कोई एक अच्छे एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं?
देखिए, एंटरप्रेन्योरशिप में क्या है, नॉलेज कभी भी नुकसानदायक नहीं होता है। जितना ज़्यादा नॉलेज हो उतना फ़ायदा है।
जी बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अगर आप नॉलेज नहीं ले पा रहे, आर्थिक दिक्कत है आपको, तो मैंने बताया है कि जो भी जैसे मैंने बताया था आपको कि बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस है, यूनिवर्सिटीज़ है और इवन गवर्नमेंट्स भी बहुत सारे फ्री ऑफ कॉस्ट वो कोर्सेज उन्होंने लाया है और वो आपका दो तीन महीने का कोर्स होता है।
जी।
और सबसे अच्छी बात यह है कि इनमें से मोस्टली कोर्सेज के लिए कोई मिनिमम एलिजिबिलिटी नहीं है, मतलब इवन टेंथ पास भी वो कोर्स कर सकता है।
हम्म। अच्छा।
इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपने ग्रेजुएशन किया ग्रेजुएशन किया हो या पोस्ट ग्रेजुएट किया हो।
जी। जी।
बाकी जितने भी यूनिवर्सिटी कोर्सेज है वो तो उनके मिनिमम एलिजिबिलिटी है कि इधर आप बीबीए लेवल पे करते हैं तो आप इंटरमीडिएट पास आउट होने चाहिए, या फिर आप मास्टर्स लेवल पे कर रहे हैं, या कुछ कोर्सेस ऐसे हैं जो पोस्ट ग्रेजुएशन बेसिस पे है, तो उन सब के लिए तो दिक्कत होगी उनको।
जी। जी बिल्कुल। अदरवाइज़ अगर बच्चे अगर जिनमें जो गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारे ऐसे स्कीम्स हैं जो कि मतलब उनको सपोर्ट करती हैं।
हाँ बिल्कुल, गवर्नमेंट्स की तरफ से भी है और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ भी फ्री ऑफ कॉस्ट कराती है।
हम्म। जी, जैसा कि हम देख रहे हैं कि अभी जो हमारा अ, इंडियन गवर्नमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रहा है हमें कि हम सेल्फ रिलायंट हो, सेल्फ डिपेंडेंट हो और कहीं ना कहीं एक एंटरप्रेन्योरशिप का जो हमारा फील्ड है वो कहीं ना कहीं हमारे जो इंडिया अ, इंडियन गवर्नमेंट का जो मोटिव है उसके ही सपोर्ट में जा रहा है। तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या गवर्नमेंट ने ऐसे कुछ हेल्प प्रोवाइड कर रखे हैं ऐसे बच्चों को जो कि एंटर एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं लेकिन उनके पास रिसोर्सेज की कमी है कहीं ना कहीं वजह से, तो उनके पास गवर्नमेंट ने उनके लिए क्या कर रखा है? क्या ऐसे कुछ स्कीम्स हैं जो कि गवर्नमेंट चला रही है उनके लिए?
देखिए, स्टार्टअप्स के नाम पे अभी लोगों को बहुत ज़्यादा अवेयर किया जा रहा है। सबसे पहली बात यह है कि लोगों को समझ में ही नहीं आता है कि स्टार्टअप्स होता क्या है।
हम्म।
मतलब मोस्टली लोगों को, बहुत सारे ऐसे लोग हैं।
जी। हम्म।
स्टार्टअप्स का मतलब ये नहीं कि आप भी कुछ नया करें, नहीं, आप कुछ नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, आपका बिजनेस में कुछ नया होना चाहिए।
जी। जी।
कोई ट्रेडिशनल बिजनेस अगर आप कर रहे हैं तो उसको स्टार्टअप का नाम नहीं दिया जाएगा, ठीक है।
जी।
तो सबसे पहले जो गवर्नमेंट कर रही है वो लोगों को अवेयर करवा रही है कि स्टार्टअप्स है क्या, लोगों को जागरूक बना रही है, ठीक है।
जी।
इसके बाद बहुत सारे ऐसे कोर्सेस हैं जिनमें आपको मैंने ऑलरेडी बताया है कि स्टार्टअप्स के लिए जो आपको स्किल्स चाहिए होता है या एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स चाहिए होता है, उसको डेवलप कराने के लिए बहुत सारे कोर्सेज करवा रही है, ठीक है।
हम्म।
अब इन कोर्सेज को करने के बाद उनके पास स्किल्स तो आ जाएगी, एबिलिटीज़ आ जाएंगी, बात जो फंसती है वो फंसती है आपको कि फंड्स।
जी, एग्जैक्टली।
बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनके पास एक अच्छा आइडिया होगा।
हम्म।
देखिए, आपके पास अगर एक अच्छा आइडिया है और आप अपने चीज़ों को रन करवा सकते हैं तो गवर्नमेंट आपका सपोर्ट करेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ, सबसे दिक्कत स्टार्टअप्स में या एंटरप्रेन्योरशिप में जो होता है वो उसका इंट्रोडक्शन फेज में होता है। जब शुरुआती दौर पे होता है तो उसमें क्या होता है कि आपका एज आपका एक जो बिजनेस है वो बहुत नया है और इसमें रिस्क बहुत ज़्यादा है, तो बैंक्स वगैरह हुए या वेंचर कैपिटलिस्ट हुए वो शुरुआत में आपको सपोर्ट नहीं करना चाहेंगे क्योंकि रिस्क एलिमेंट बहुत ज़्यादा है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो ऐसे में गवर्नमेंट क्या करती है कि सीड्स फाइनेंसिंग का कुछ स्कीम्स लाई है जिसके समय जो आपको बेसिक शुरुआत में हेल्पफुल रहेगा।
हम्म। जी।
इसके बाद जब आपका बिजनेस रिटर्न देने लगता है, थोड़ा ग्रोथ करने लगता है, तो फिर आपको गवर्नमेंट चाहे तो आप गवर्नमेंट से भी असिस्टेंस प्रोवाइड कर सकते हैं या फिर वेरियस जो बैंक्स है या वेंचर कैपिटलिस्ट है, एंजल इन्वेस्टर्स है, जो कि आपके प्रोजेक्ट की पोटेंशियलिटी के हिसाब से इन्वेस्ट करते हैं।
हम्म। जी। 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 अ, बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो अपना जो career होता है वो चाहते हैं कि वो फॉरेन में या फिर इंटरनेशनल पर जाके डेवलप करें। तो अगर हमने एंटरप्रेन्योरशिप की पढ़ाई कर रखी है तो हमारे पास इंटरनेशनल लेवल पे क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, किस तरीके से हम वहाँ पे अपने स्किल्स का ये करके शो करके हम कैसे वहाँ पे ग्रो कर सकते हैं?
देखिए, एंटरप्रेन्योरशिप आपको वन मैन आर्मी बनाता है।
जी।
सिंपली इसको ऐसे समझिए कि आपने जो कुछ स्टार्ट, आप में कैपेबिलिटी बनाई जाएगी कि आप कुछ स्टार्ट कर पाए और सिर्फ ना स्टार्ट कर पाए, आप उसको डेस्टिनेशन तक पहुंचा पाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऑल्दो वहाँ पे रिस्क फैक्टर्स हैं, तो रिस्क है और रिटर्न भी है।
जी, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
रिस्क को एनालिसिस करने की कैपेबिलिटी आपके अंदर होगी, रिस्क हैंडलिंग कैपेबिलिटीज़ भी आपके अंदर डाली जाती है और बाकी कुछ चीज़ें होती है कि लर्निंग है, ज़रूरत नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि आप जब भी कोई चीज़ स्टार्ट कर रहे हो तो आप सक्सेसफुल हो, इवन फेलियरिटीज़ भी आएंगी, लेकिन आपको ये भी सिखाया जाता है कि फेलियरिटीज़ से डरना नहीं है, उससे भी कुछ लर्निंग करना है।
जी। हम्म। जी। जी, बिल्कुल।
अब अगर बात करें बच्चे फॉरेन में जा रहे हैं और वहाँ कुछ करना चाहते हैं, मतलब जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की बात की जाए तो एंटरप्रेन्योरशिप में हम पहले ही बता चुके हैं कि इसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ थोड़ा ये जस्ट उसका अपोजिट जाता है, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब है कि आप खुद का बिजनेस डेवलप कर रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
लेकिन अगर आप खुद का बिजनेस डेवलप नहीं करना कर पा रहे हैं और फॉरेन कंट्रीज में जाके आप चाहते हैं कि हमको जॉब्स मिले, तो आपके कंपटीटर्स होंगे बाकी जो नॉर्मल डिग्री होल्डर्स होंगे या फिर जो एमबीए वगैरह वो वाले लोग होते हैं।
हम्म। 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 हम्म, जी।
वैसे में क्योंकि आपके पास कुछ एड ऑन एक्स्ट्रा स्किल्स है, आप कुछ बाकी लोगों से बेहतर जानते हैं, बाकी मैनेजमेंट जानते हैं, आप लीडरशिप जानते हैं, बाकी चीज़ों को चलाना जानते हैं, आप उसको स्टार्ट करना और ख़त्म करना भी जानते हैं, ठीक है, तो आपको एक एडवांटेज बाकियों से अलग रहेगा।
हम्म। जी। जी, बिल्कुल। हम्म।
अगर हम बात करें कि अगर कोई कंपनी कॉर्पोरेट हाउस है, वो किसी प्रोजेक्ट मैनेजर के रूप में किसी को सेलेक्ट करना चाहता है तो वो एक आम ग्रेजुएट या मैनेजमेंट ग्रेजुएट ग्रेजुएट से पहले आपको प्रेफरेंस देगा।
जी। जी, बिल्कुल।
ठीक, तो आपके ग्रोथ के चांसेस ज़्यादा रहते हैं।
जी। अ, सर जैसा कि आपने बार-बार बताया, इस बात पे फ़ोकस किए कि जो एंटरप्रेन्योरशिप में है, उसमें हमारे जो स्किल्स होते हैं, हमारे अंदर क्या स्किल्स है, उस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि हम कितने ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे।
बिल्कुल।
तो हमारे अंदर क्या-क्या हमें स्किल डेवलप करने हैं, क्या-क्या हमें ड्यूरिंग the course हमें ऐसे मतलब क्योंकि जब हम 4 साल या 5 साल की जब भी पढ़ाई कर रहे हैं, तो अगर वो स्किल्स हम उसी टाइम डेवलप कर लें, तो उससे क्या होगा कि हम आगे चल के बहुत ईज़िली अपने आप को सेट कर सकते हैं। लेकिन वो स्किल क्या-क्या होंगे जो हमें उस ड्यूरिंग the exam या फिर ड्यूरिंग the course हमें डेवलप करने होंगे, क्या-क्या स्किल्स हमें डेवलप करने चाहिए?
देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपका व्यू पॉइंट, आपको बाकियों से अलग नज़रिया रखना होगा।
हुँ।
आ, किसी भी अपॉर्चुनिटीज़ को आप सबसे पहले देख पाए कि हाँ यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी है, उसको इवेल्युएट कर पाए कि इस अपॉर्चुनिटी का इकोनॉमिक एडवांटेज मैं कैसे ले सकता हूँ।
हुँ। जी।
ठीक है, इसके अलावा आपके अंदर मैनेजरियल एबिलिटीज़ होनी चाहिए या फिर उससे बेहतर लीडरशिप क्वालिटीज़ होनी चाहिए।
हुँ। हुँ।
ठीक है, आपके अंदर रिस्क रिटर्न एनालिसिस करने की क्षमता होनी चाहिए।
हुँ।
ठीक है, आ, आपके पास डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटीज़ होनी चाहिए और किसी भी क्रिटिकल सिचुएशंस में आप पीछे ना हटे और अपनी चीज़ों को और बेहतर कर पाए, अपना 100 परसेंट टू हंड्रेड परसेंट पोटेंशियल दे पाए, ये कैपेबिलिटीज़ आपके अंदर होनी चाहिए।
जी।
आपके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी भी होनी चाहिए क्योंकि मार्केट जो कंडीशंस होता है वो लगातार चेंज होता है, तो आप रिजिड नहीं हो सकते हैं।
जी। हुँ।
आपको एडप्टेबिलिटी आपके अंदर होनी चाहिए कि जो भी चीज़ें नई आ रही है हम उसको अडॉप्ट करके खुद को और बेहतर कर सकें।
जी। हुँ। जी। अ, जैसा कि मैंने पूछा था कि कोई भी अ, जो बच्चे होते हैं जो खुद का सेटअप नहीं कर पाते, अगर वो जॉब लेना चाहते हैं, तो जब वो जॉब लेंगे तो वो क्या सैलरी एक्सपेक्ट कर सकते हैं? उन्हें क्या मिलेगा अगर वो इतनी पढ़ाई करके जाएँगे तो कितना वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम स्टार्टिंग फ़ेज़ में इतना कमा लेंगे?
देखिए, अगर फ्रेशर्स जो है, जो अभी ये फिर वही चीज़ आ जा रही है कि कितना पढ़े लिखे हैं, क्योंकि स्टार्टअप्स फिर अगर बात करते हैं कि अगर वो टेंथ पास आउट है तो उनके पास बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होंगी, क्योंकि जाहिर सी बात है कि जो नॉर्मल जॉब अपॉर्चुनिटीज़ सबके पास रहती है वो तो आपके पास रहेगी।
हुँ। हुँ। जी हाँ। जी हाँ। हुँ। हुँ।
आपने एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स अपने अंदर डेवलप किया है तो सबसे बेस्ट आपके लिए रहेगा कि आप कुछ अपना ओन कर पाएँ।
जी।
ठीक है, अब दूसरी तरफ बात करते हैं जो ग्रेजुएट्स है या पोस्ट ग्रेजुएट्स है उनका, तो उनके पास जो अभी हम बात करते हैं जो एवरेज पैकेज चलता है, तो अगर वो फ्रेशर्स है बिल्कुल और उन्होंने एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाई की है तो तीन लाख रुपए से लेके छः लाख रुपए तक उनका पैकेज जो ऑन एन एवरेज बेसिस जाता है जब वो फ्रेशर्स है।
हुँ। हुँ। जी।
इसके अलावा अगर स्किल्ड है और एक्सपीरियंस्ड है तो फिर वहाँ पे आपका बारह लाख से छत्तीस लाख तक का एवरेज पैकेज जाता है।
जी। अ, सर जैसा कि बहुत ऐसे लोग होते हैं जो पढ़ाई तो दूसरे चीज़ों में करते हैं, जैसे अ, डॉक्टर हो गए या फिर जो हमारा होटल मैनेजर होता है वो सब कुछ, लेकिन वो भी एक एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं। लेकिन सर अब वो जब वो डॉक्टर की इतनी ज़्यादा वो पढ़ाई कर चुके हैं एमबीबीएस डिग्री, तो वापस से उनके लिए तो पॉसिबल नहीं हो सकता कि वो जाके बीबीए का कोर्स करे फिर एमबीए का कोर्स करे। तो अगर वो भी एंटरप्रेन्योर के फील्ड में जाना चाहते हैं तो उनके पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं?
बिल्कुल, देखिए एंटरप्रेन्योरशिप सभी के लिए खुला हुआ है, है ना।
जी।
एक अच्छा डॉक्टर है, अगर वो चाहता है कि हमें आ, हम शहर के बहुत नामी डॉक्टर है और हम अपना एक हॉस्पिटल डेवलप कर ले, तो ऐसे में ज़रूरी नहीं है कि वो एक सक्सेसफुल बिजनेस डेवलप कर सकता है या बिजनेस मॉडल डेवलप कर सके।
जी। हुँ।
तभी डेवलप कर पाएगा जब उसके अंदर एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स होंगे, वो बिजनेस को समझता हो।
जी, बिल्कुल। हुँ।
आ, ये सभी केसेस में है। अगर ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक डॉक्टर है, इवन अगर किसी एग्रीकल्चरल सेक्टर में जाना चाहते हैं या कोई ऐसा व्यक्ति जो सर्विस फील्ड से रिलेटेड है, आ, या फिर इवन हम से एक कुक है, अगर वो एक अपना एक होटल खोलना चाहता है, है ना, तो उसके लिए ज़रूरी है कि उसके अंदर मैनेजरियल या फिर एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स हो।
जी। जी। जी।
तो एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स आपको एड ऑन मतलब एक्स्ट्रा हाथ प्रोवाइड करता है, आप अपनी चीज़ों को और बेहतर तरीके से कर सकते हैं।
जी, बिल्कुल। हुँ, जी।
अब बात आती है कि अगर मान के चलिए आपने जैसा बताया कि एक डॉक्टर व्यक्ति है और वो अपना प्रोफेशन चला रहा है, उसको खुद का अपना कुछ डेवलप करना है।
हुँ। एग्ज़ैक्टली। हुँ।
अच्छा, इसमें एंटरप्रेन्योरशिप को हम थोड़ा सा साइड करेंगे कि खुद का मतलब वो डॉक्टर है और खुद का हॉस्पिटल चला रहा है, उसको एंटरप्रेन्योरशिप नहीं बोलेंगे, है ना, क्योंकि वो ट्रेडिशनल बिजनेस हो गया।
हाँ, एग्ज़ैक्टली। हाँ।
लेकिन अगर उसको अपना बिजनेस चलाना है तो एंटरप्रेन्योरशिप फिर भी उसके लिए हेल्पफुल होगा अगर खुद का हॉस्पिटल खोलना है तो।
हुँ। हुँ।
अब ऐसे में वो एमबीए वगैरह तो कर नहीं सकता है, रेगुलर एमबीए नहीं कर सकता है, लेकिन डिस्टेंस एमबीए जो होता है, एग्जीक्यूटिव एमबीए वगैरह होते हैं, वो कर सकता है।
हाँ, एग्ज़ैक्टली सर। हुँ। हुँ। अच्छा।
ऑनलाइन कोर्सेज जो होते हैं वो कर सकता है और अपने बिजनेस को बेहतर कर सकता है। किसी और के पास काम करने से बेहतर खुद का सेटअप वो डेवलप कर सकता है।
जी, यानी कि वो कुछ ऑनलाइन कोर्सेज़ जॉइन कर सकते हैं, जैसे कि अपने अंदर वो स्किल्स डेवलप करेंगे, उसके बाद वो अपने एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर वो बन सकते हैं।
बिल्कुल बन सकते हैं, बिल्कुल।
जी। अ, सर जैसे प प ये जो हम इतने देर की जो इतना जो लंबा हम पढ़ाई करेंगे, जैसे हमारे अंदर इतनी सारी स्किल्स आएँगे, लेकिन इसको पढ़ने के बाद, इसके पढ़ने के क्या इम्पोर्टेंस है? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम पढ़ तो लेते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता है कि हम इसको पढ़ रहे हैं तो इसके हमें क्या क्यों हम पढ़ाई कर रहे हैं?
बिल्कुल।
तो एंटरप्रेन्योरशिप हम क्यों पढ़ रहे हैं? इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या इम्पोर्टेंस है?
सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है, लोगों को जागरूक बनाना ज़रूरी है कि एंटरप्रेन्योरशिप इंपॉर्टेंट क्यों है।
हाँ, एग्ज़ैक्टली।
तो आ, सबसे पहले जान लीजिए कि अब एंटरप्रेन्योरशिप इसलिए ज़रूरी है कि ये आपको आपकी क्षमताओं के बारे में बताता है।
हुँ।
हर व्यक्ति में पोटेंशियल है, उसका वो मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कैसे कर सकता है और अपने ऊपर निर्भर कैसे हो सकता है, है ना, मतलब दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट।
जी।
जैसे कि हम अगर बात करें अभी जैसे लॉकडाउन्स आए थे या इससे पहले रिसेशंस आए थे, तो उस समय सारी इकोनॉमीज बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हुई थी, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी है या वर्ल्ड की बाकी इकोनॉमी है वो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है, है ना।
हुँ। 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 जी।
तो इस डिपेंडेंसी को कम करने के लिए ज़रूरी है कि हम एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स लोगों में डेवलप कर सकें, ठीक है।
जी।
दूसरा, बैलेंस्ड ग्रोथ के लिए, बैलेंस्ड डेवलपमेंट के लिए भी एंटरप्रेन्योरशिप ज़रूरी है।
हुँ। हुँ।
जैसे अगर हम बात करें, हम अगर हमारे देश भारत की बात करें तो यहाँ पे जो मेट्रोपॉलिटन शहर है वहाँ पे आप देखिएगा कि वहाँ सारी सुविधाएं उपलब्ध है।
हुँ।
जितने बड़े कॉरपोरेट्स हैं, बिजनेस हाउसेस हैं, उन्होंने अपना वहाँ सेटअप लगा के रखा हुआ है, ठीक है।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, बिल्कुल।
डेवलपमेंट भी वहाँ ज़्यादा हो रहा है, सारी फैसिलिटीज़ वहाँ है, तो वो लोग भी वहाँ पे अपना सेटअप लगाए हुए हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
अब अगर बात की जाए हमारे झारखंड में, तो झारखंड में भी जैसे हम रांची की अगर बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉर्पोरेट हाउसेस नहीं है, ठीक है।
जी। हम्म। हम्म।
ये एक डिसएडवांटेज है, लेकिन अगर हम एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में बात करें तो ये एक एडवांटेज के रूप में हो सकता है।
जी बिल्कुल।
अब यहाँ का डेवलपमेंट करने के लिए वो बड़े कॉर्पोरेट्स घराने नहीं आ रहे हैं, लेकिन अगर हम एंटरप्रेन्योर्स यहाँ डेवलप कर सकें तो वो अपने क्षेत्रों को बेहतर समझते हैं, यहाँ का नीड असेसमेंट करते हैं और उसके हिसाब से वो प्रोडक्ट्स प्रोवाइड कर सकते हैं।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
तो यहाँ पे उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाती है। ना ही सिर्फ रांची में, बाकी झारखंड के अलग ग्रामीण क्षेत्रों में भी अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स अगर डेवलप की जाए तो वहाँ का भी विकास दर तेज हो सकता है और एक बैलेंस्ड इकोनॉमिक ग्रोथ हो सकता है।
हम्म हम्म जी।
और अगर बात करते हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स की, तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में या नेशनल प्रोडक्शन में एंटरप्रेन्योरशिप का बहुत बड़ा योगदान है।
हम्म। हम्म।
अगर हम देखें कि हमारी जीडीपी जो ग्रोथ हो रही है उसमें एक बड़ा योगदान हो रहा है हमारा एंटरप्रेन्योरशिप का, है ना।
हम्म। जी।
हमारे जो एंटरप्रेन्योर्स है ये लगातार उन अपने प्रोडक्शन कैपेबिलिटीज़ को बढ़ा रहे हैं और जिसका फ़ायदा हमारे जीडीपी को मिल रहा है, ठीक है।
जी।
आ, इसके अलावा हमारा जो ह्यूमन रिसोर्स है उसके डेवलपमेंट के लिए भी ज़रूरी है कि हम एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स डेवलप कर सकें।
हम्म। जी बिल्कुल। हम्म। जी। तो सर कहीं ना कहीं अगर जो बच्चे झारखंड में हैं अगर वो इस सब्जेक्ट की पढ़ाई करेंगे तो उनके लिए बहुत ज़्यादा बूमिंग सेक्टर होगा, बिकॉज़ यहाँ पे तो काफ़ी ज़्यादा डिमांड है बट सप्लाई उतनी ज़्यादा नहीं है, तो बहुत अच्छे से अपने स्किल्स को दिखा सकते हैं।
और फाइनली बिल्कुल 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 दिखा सकते हैं। आ, मैंने बताया ना जो डिपेंडेंसी है कॉर्पोरेट और बड़े घरानों की, या उनकी जो मोनोपोली बनी हुई है कि भाई अगर ये चीज़ें प्रोडक्ट्स हमको चाहिए तो हमको इन्हीं घरानों के पास जाना पड़ेगा, उस मोनोपोली को तोड़ने के लिए ज़रूरी है कि हम एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स डेवलप कर सकें।
हम्म। जी। जी।
जो हमारा डिमांड है उसको हमारे लोकल जो उद्योगपति है या एंटरप्रेन्योर्स है वो उसको पूरा कर सके।
जी। सर हम चाहेंगे कि अंत में आप हमारे जो दर्शक होंगे और जो बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो कि एंटरप्रेन्योरशिप की पढ़ाई करना चाहते हैं, उनको आप क्या एडवाइस देना चाहेंगे फ्यूचर के लिए?
फ्यूचर में स्कोप बहुत अच्छा एंटरप्रेन्योरशिप का, आ, क्योंकि इंडिया डेवलपिंग इकोनॉमी से डेवलप्ड इकोनॉमी की तरफ जा रही है।
जी।
तो जब भी हम डेवलप्ड इकोनॉमी की तरफ बात करते हैं तो प्राइवेटाइजेशन हमको चरम पे दिखता है, और प्राइवेटाइजेशन का एक फ़ायदा ये रहेगा कि आप प्राइवेटाइजेशन किसी खास के लिए खुला हुआ नहीं है, सभी के लिए खुला हुआ है।
जी बिल्कुल। हम्म। जी।
ऐसे में अगर आपके पास स्किल्स है और आप खुद का अपना कुछ बेहतर नया कुछ करना चाहते हैं तो एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स अपने अंदर डेवलप कीजिए, अपना खुद का बिजनेस बनाइए और एक लीडर बनिए।
जी। जी। सर आप हमारे स्टूडियो में आए और हमारे दर्शकों को इतने अच्छे से एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में बताया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि हमारे जितने भी दर्शक हैं उन्हें आज के हमारे इस कार्यक्रम से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला होगा। साथ ही अगर आपके अंदर भी ऐसे स्किल्स है कुछ नया कर दिखाने की अगर आपके अंदर चाहत है तो प्लीज़ आप भी एंटरप्रेन्योरशिप की पढ़ाई करें और अपने स्किल्स को अच्छे से उभारिए। चलिए अब हम आशा करते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा ही इन्फॉर्मेशन मिले होंगे हमारे इस कार्यक्रम से। आप ऐसे कार्यक्रम और देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल DD Jharkhand को सब्सक्राइब कीजिए, उस पर आपको बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिलेंगे जिससे आपको बहुत ज़्यादा जानकारी मिल सकती है। तब तक के लिए अब हमें इजाज़त दीजिए, मिलेंगे हम आपसे aurbhihairahayein की नई कड़ी में। नमस्कार, जोहार।